Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद को पॉजिटिव और हील कर रहे होंगे। Viewers, आज मैं करने वाली हूँ आपके लिए एक और न्यू रीडिंग। देखेंगे आपके पर्सन के Late Night thought क्या है, उनकी लाइफ में क्या चल रहा है, आपको लेके कैसा महसूस कर रहे हैं, क्या कुछ है आपके पर्सन के मन में आपको लेके। चलिए देखते हैं। एक जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, सभी के लिए की जा रही है, इस बात का ध्यान रखते हैं इस रीडिंग को देखिएगा। हो सकता है हर एक बात हर एक से रेजोनेट ना हो, जो आपसे रेजोनेट हो वो रखे, बाकी को इग्नोर करें। रीडिंग से अगर आपको मिलती है क्लैरिटी तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ऐसी और वीडियोज़ के लिए, और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो आप अपने पर्सन का जल्दी से ध्यान कर लीजिए, उनके बारे में सोचिए, उनका नाम मनी मन दोहराइए और चलिए देखते हैं उनकी लाइफ में, उनकी थिंकिंग में आपको लेके क्या कुछ है। So please universe angels guide करें, बताएं मेरे Viewers को लेके इनके पर्सन राइट now क्या सोच रहे हैं, क्या महसूस कर रहे हैं। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स गाइड करें, बताएं। ओके, सो फर्स्ट कार्ड हमारे पास आ रहा है वाई का, go to the distance, go the distance की एनर्जी है, बिल्डिंग अप की एनर्जी यहाँ पर आ रही है, एंड द अमेंडिंग की एनर्जी यहाँ पे है, ऑब्जर्वर की एनर्जी है यहाँ पे, we have flexible, we have to be fair and viewers हमारे पास आ रहा है चेंजिंग गिफ्ट। बॉटम की एनर्जी आ रही है हैप्पी हैप्पी। सबसे पहले Viewers यहाँ पे कुछ लोगों के लिए ऐसी एनर्जी मिल रही है कि आपके पर्सन और आप दोनों के बीच में कुछ वादों वादे थे, ठीक है, उन्होंने कुछ आपको वादा किया था, आपने कुछ उनको वादे किए थे, या फिर आप उनसे कुछ एक्सपेक्टेशन रख रहे थे, ठीक है, अपने पर्सन से, लेकिन ऐसा नज़र आ रहा है जो बोला गया, जो कहा गया, उसके जस्ट विपरीत जाके काम किए गए हैं, ठीक है। आपका यहाँ पे ऐसा नज़र आ रहा है कि आपका इस व्यक्ति ने दिल भी तोड़ा है, आपको उस बात को लेके बहुत ठेस पहुँची है कि यार इस व्यक्ति ने मुझे क्या सपने दिखाए थे, है ना, क्या क्या सपने दिखाए थे कि यार मैं मैं तेरी लाइफ ऐसी करूँगी, ऐसी करूँगा, हमारा रिलेशन ऐसा होगा, मैं तेरे लिए ये करूँगा, या हमारी लाइफ एक दूसरे के साथ में इन फ्यूचर ऐसी होगी। तो जो आपको सपने दिखाए गए, जो वादे किए गए Viewers, वो यहाँ पे मुझे टूटे हुए बिखरे हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। आपके पर्सन का जो फोकस है ना राइट now इन्हीं के ऊपर है। आप कहते ना एक बात कही जाती है ख़ास तौर पे रिश्तों को लेके, वो ये कि अगर एक बार आपके रिश्ते में डोर जो है टूट जाए, विश्वास की, भरोसे की कह सकते हो, प्यार की कह सकते हो, ठीक है, अगर वो एक बार टूट जाती है तो उसको दोबारा जोड़ने में गांठ पड़ी जाती है, वो बातें दिल से नहीं जाती हैं। फिर आप चाहें कितना ही उनको मिटाने की, संभालने की बातों को कोशिश कर लो, लेकिन गांठ होगी, वो नहीं जाएगी, क्योंकि दोबारा से जोड़ा जा रहा है। तो यहाँ पे Viewers आपके पर्सन राइट ना उन्हीं चीज़ों के बारे में सोचते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ ये जो व्यक्ति ना आपके साथ में देखो जुड़ना तो चाह रहे हैं, क्यों? क्योंकि Viewers इस व्यक्ति को ये चीज़ समझ में आने लगी है कि उनकी जो सारी खुशियाँ हैं वो आप ही से जुड़ी हुई हैं, यानी आप उनको इतनी खुशी दे सकते हो, लाइफ में कोई और नहीं दे सकता।
आपने उनको लाइफ में वो सब कुछ दिया है जो शायद कोई और उनको दे पाता या कोई और उनको महसूस करा पाता, लेकिन इन्होंने कुछ ना कुछ तो व्यूअर्स यहाँ पे जो वादा खिलाफी की है, ठीक है, ट्रस्ट आपका तोड़ा है, कुछ ऐसी एनर्जीज यहाँ पर हो सकती है। मैं मैं ये नहीं कह रही कि हर एक से बात रेजोनेट हो, बट नज़र आ रहा है कि जब ये व्यक्ति आपसे जुड़ना चाह रहे हैं तो उनको एक बात इनके मन में ही खटक रही है या आपके मन में खटक रही है, मतलब कहीं ना कहीं आपसे अगर मैं देखूँ गो द डिस्टेंस की एनर्जी आ रही है जो दिखा रही है आपके पास में बहुत बहुत जल्दी आना चाहते हैं, कुछ चीज़ों के साथ में चेंज होके आना चाहते हैं, ऐसी एनर्जी गाइज यहाँ पर है। लेकिन उनके वो आपके जहन से वो बात नहीं निकाल पा रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि आपके मन से वो बात निकाल पाना बहुत मुश्किल रहेगा, आपका विश्वास जीत पाना बहुत मुश्किल रहेगा, ठीक है। हाँ, ये व्यक्ति व्यूअर्स आप पहले जैसे नहीं है, क्योंकि मुझे एनर्जी मिल रही है कि गो द डिस्टेंस के साथ में ये जो व्यक्ति ना आपके पास में आना चाहते हैं, आपके साथ में जुड़ना चाहते हैं और एक एक फ्लेक्सिबिलिटी के साथ में, ठीक है, यानी वो अपने अंदर कुछ चेंजेस लेके आने के लिए तैयार यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। वो चेंजेस जो ये पहले कभी लाना नहीं चाह रहे थे, वो चीज़ें जो ये पहले कभी करना नहीं चाह रहे थे, आप इनको बोल बोल के थक गए, आप इनको समझा समझा के थक गए, आप इनसे एक्सपेक्टेशन को रख के थक गए, इस व्यक्ति के प्रॉमिसेस आज बने कल टूटे, उन चीज़ों से आप परेशान हो गए। लेकिन हाँ, इस व्यक्ति का व्यूअर्स यहाँ पर माइंडसेट ये है कि अब ये व्यक्ति एक रिजिड नहीं है। रिजिड मतलब कि कुछ लोग होते हैं ना बड़े पत्थर दिल हो जाते हैं समटाइम, या बहुत ज़्यादा ईगो में हो जाते हैं, या उनको कुछ बदलना ही नहीं होता है, कुछ चेंजेस लेके आने ही नहीं होते अपनी फीलिंग के अंदर। तो यहाँ पे चेंज की बात हो रही है, क्योंकि मैं यहाँ पे देख रही हूँ व्यूअर्स आपके जो पर्सन है ना, उन्होंने आपके रिश्ते में यही कुछ किया है। अब इनका जो माइंडसेट है ना, वो एक कह सकते हैं ना सेवन चक्र, थोड़ा सा उसमें कुछ हलचल मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। सेवन चक्र और सिक्स चक्र की एनर्जी यहाँ पे मुझे मिल रही है। तो ये क्या दिखाता है कि इंसान का जो विज़न है वो क्लियर हो रहा है, ब्लर जो था वो क्लियर हो रहा है, या फिर व्यक्ति सिर्फ अपने बारे में सोचता था, आज वो आपके बारे में भी सोच रहा है और वो ये सोच रहा है, ये सोच रही है कि यार इस रिश्ते को बनाने में आपके कितने एफर्ट रहे हैं, आपने इस रिश्ते को कहाँ से कहाँ लेके आए, अगर आप ना होते तो शायद ये रिश्ता इस मुकाम पे भी ना आ पाता, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे एनर्जी मिल रही है व्यूअर्स, अब ये रिश्ते में जब वर्क करना चाहते हैं, अपने एफर्ट लगाना चाहते हैं, तो उनको ये चीज़ें अपनी पुरानी एक्टिविटीज़ याद आ रही है कि उन्होंने आपके साथ में कितना इनजस्टिस किया है, या इस रिश्ते के साथ में कितना इनजस्टिस किया है, या फिर आपकी भावनाओं के साथ में कितना इनजस्टिस किया है, या फिर कहीं ना कहीं उन्होंने चीज़ें सही तरीके से नहीं की हैं, ठीक है। कनेक्शन को जैसे कहते हैं ना भाई, एक कनेक्शन साइकिल के दो पहिए की तरह होता है, अगर एक ही पहिया वर्क करेगा तो दूसरा पहिया वर्क नहीं करेगा, तो एक पहिया कब तक खींच लेगा, आप कब तक चीज़ें चला सकते हो। कहीं ना कहीं आपकी भी एनर्जी डाउन होगी, आप भी फ्रस्ट्रेटेड हो जाओगे, आपको भी लगेगा यार मैं वन साइडेड क्यों वर्क कर रही हूँ, मैं ही वन साइडेड क्यों सेक्रीफाइस कर रहा हूँ, सामने वाला पर्सन क्यों नहीं कर रहा। तो वो एनर्जी गाइज यहाँ पे नज़र आ रही है कि इस व्यक्ति को ये चीज़ें समझ में आ रही हैं। और एक बात और है व्यूअर्स, यहाँ पे मैं यहाँ पे एक चीज़ और देख पा रही हूँ, ये चीज़ें हो क्यों रही हैं।
ये अब क्यों हो रहा है, पहले क्यों नहीं हुआ, उसका रीज़न व्यूअर्स यहाँ पे कुछ आपके पर्सन ने आपको व्यूअर्स अपनी लाइफ में इस समय राइट नाउ उनका जो फोकस है ना आपके ऊपर है। What they see, they see you as a very happy soul, बहुत हैप्पी हो आप अपनी लाइफ में, खुश रह रहे हो विदाउट दिस पर्सन, ठीक है। आप खुश रह भी सकते हो क्योंकि ऐसा लग, इस व्यक्ति को लग रहा था कि भाई आप इनके बिना कुछ हो ही नहीं या इनके बिना खुश नहीं रह पाओगे, लेकिन आपको इस एनर्जी को चैलेंज की तरह लिया है आपने, ठीक है। आपने अपने आप को इतना स्ट्रांग किया है कि विदाउट दिस पर्सन आप अपनी लाइफ में बहुत खुश हो, ठीक है। या फिर खुश होके दिखा रहे हो, या फिर आप, आप इस व्यक्ति को लेके ऐसे दिखा रहे हो कि यार मुझे इस व्यक्ति की परवाह ही नहीं है, आता है आए, नहीं आती मत आए, ठीक है। या फिर इस व्यक्ति के प्यार के ऊपर ही थोड़ा मेरी ज़िंदगी चल रही है, मेरी लाइफ में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, फ्रेंड्स हैं, फैमिली है, रिलेटिव्स हैं, आप अपनी लाइफ में खुश हो। बेसिकली आपके पर्सन आपको देख देख के इस तरह से व्यूअर्स बहुत ज़्यादा डिप्रेस, टेंशन में जा रहे हैं। ये एनर्जी गाइस मुझे नज़र आ रही है। तो राइट नाउ आपके पर्सन का आपके ऊपर फोकस बहुत है, स्टॉक कर रहे हैं, वॉच कर रहे हैं, और इवन दो इनके दिमाग में ये भी चल रहा है कि यार ये क्यों हो रहा है। हाँ, कुछ लोगों के पर्सन ऑब्वियसली they know कि आप इनको कहीं ना कहीं ऐसा फील करा रहे हो कि अब आपको इनकी ज़रूरत नहीं है, जब आपको इनकी ज़रूरत नहीं है तो इनको आपकी ज़रूरत है, ठीक है। कुछ लोगों के पार्टनर ऐसा फील कर रहे हैं कि आप इनकी लाइफ से, इनके हाथों से निकलते जा रहे हो बिकॉज कि इनको आपकी ज़रूरत है। यहाँ पे मैं यही देख रही हूँ व्यूअर्स कि इनको आपकी ज़रूरत है, ठीक है। दूसरा व्यूअर्स यहाँ पे एक और एनर्जी मिल रही है कि आपको व्यूअर्स इतना खुश देखने की जो आपके पर्सन जो वजह है वो यहाँ पे जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आप इन, आप जो दिखा रहे हो वाई, उसके पीछे क्या रीज़न है, किस वजह से आप ऐसा इन इस व्यक्ति के साथ में डील कर रहे हो, ट्रीट कर रहे हो, जबकि ये व्यक्ति के मन में इस समय भावनाएं चल रही हैं आपसे जुड़ने की, तब आप इनसे क्यों दूर भाग रहे हो, क्यों दूरियां बना रहे हो, क्यों इनको एंटरटेन नहीं कर रहे हो, ठीक है, पोलाइट वे में क्यों ट्रीट नहीं कर रहे हो। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे नज़र आ रही हैं। क्या आप इनसे प्यार नहीं करते हो, क्या आप इनसे जुड़ना नहीं चाहते हो, क्या आप इनसे दूर जाना चाहते हो, ये सब चीज़ें हैं। क्या आपके दिल में कोई और है, क्या आप किसी और से जुड़ने के बारे में सोच रहे हो, क्यों हो आप खुश? बेसिकली आपकी जो खुशी है वो इस व्यक्ति की लाइफ में यहाँ पे खलबली मचा रही है। ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा, अब उस खलबली ने व्यूअर्स देखो जो मची हुई है ना, वो यहाँ पे बता रही है कि वही है व्यूअर्स, वही सारी एनर्जी आपकी जो चल रही है, आप जैसे इनको ट्रीट कर रहे हो, जैसे इनको डील कर रहे हो, उसी की वजह से ये व्यक्ति व्यूअर्स यहाँ पे झुकने पे मजबूर हुआ है, टूटने पे मजबूर हुआ है, बदलने पे मजबूर हुआ है, फ्लेक्सिबल होने पे मजबूर हुआ है, ठीक है। तो यस, वो बदलाव ये व्यक्ति लाने पे अब कहीं ना कहीं मजबूर खुद से हुआ है, जो आप इनसे पहले एक्सपेक्ट पे एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन आपके पर्सन आपकी एक्सपेक्टेशन को पूरा नहीं कर रहे थे, आपके साथ में इनफेयर चीज़ें कर रहे थे, इनजस्टिस कर रहे थे, चीज़ों को बैलेंस नहीं कर रहे थे, आपके साथ में सही से ट्रीट नहीं कर रहे थे, आपको सही से डील नहीं कर रहे थे।
आपका हक आपको नहीं दे रहे थे, आपकी कनेक्शन को लेके आगे नहीं बढ़ रहे थे, एक पॉज लेके चल रहे थे, आपको सिर्फ अटका के रखा हुआ था। तो वो सब चीज़ें Viewers यहाँ पे नज़र आ रही है कि ये व्यक्ति इन चीज़ों को कहीं ना कहीं अब समझ पा रहे हैं, ठीक है। तो यस, आपने अगर ये कोई पैतरा चला है तो ये पैतरा भाई काम कर रहा है। अगर आपकी लाइफ में सचमुच कुछ ऐसा है तो, तो भाई इनकी तो लग गई है, ठीक है। वो एनर्जी गाइस यहाँ पे है। सो और देख लेते हैं और क्या मैसेजेस आप लोगों के लिए हैं। सो प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स हमें बताएं, गाइड करें मेरे Viewers के लिए और क्या कुछ चल रहा है इस व्यक्ति के मन में। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स मुझे बताएं वो मेरे Viewers से क्या एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं। डिवाइन एंजल प्लीज़ हमें गाइड करें, बताएं क्या एक्सपेक्टेशन है। So we have six of wands, okay, Aries, Leo, Sagittarius, again number six की एनर्जी है, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला एंड कुंभ राशि, मेष सिंह धनु राशि, द एम्परर की एनर्जी आई है आपके लिए, ठीक है। नंबर थ्री की एनर्जी है Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Aries राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, कन्या राशि आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, ठीक है। हर्मिट एनर्जी आई है, क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी आई है, रिलीज की एनर्जी यहाँ पर आई है and the seven of pentacle की एनर्जी यहाँ पर आई है। अब देखो एम्परर पे रिलीज आया है, अगर आप देखेंगे यहाँ पे बॉटम से आ रहा है three of sword. This person feeling like, इस समय यहाँ पे ये बोलूँगी कि इस व्यक्ति का आपने हार्ट ब्रेक किया है। Right now this person suffering in a pain and this is a emotional pain, ठीक है। इमोशनल पेन है, लॉस की एनर्जी है, सैडनेस की एनर्जी है, इंसान टूटा हुआ है, अपनी इच्छाओं को जो आपसे जुड़ी हुई हैं वो फुलफिल आप इनकी नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो यस, कहीं ना कहीं राइट now आप इस व्यक्ति का दिल दुखा रहे हो। ये पर्सन आपको ये बोलना चाह रहे हैं, आपको ये बोलना चाह रहे हैं यार आप मेरा दिल क्यों दुखा रहे हो, आप मुझे क्यों ट्रिगर कर रहे हो, आप मुझे क्यों नहीं समझ पा रहे हो, आप मुझे प्यार क्यों नहीं दे रहे हो, ठीक है। आप इस व्यक्ति को नहीं कर रहे ये सब चीज़ें, आप इस व्यक्ति को समझ नहीं रहे हो, उनकी बातों को नहीं समझ रहे हो। तो ऐसा नज़र आ रहा है आपके पर्सन आपको यही कहना चाह रहे हैं कि आप यार ऐसा क्यों ट्रीट कर रहे हो, ऐसा क्यों डील कर रहे हो मेरे साथ में, आप मेरे दर्द को क्यों नहीं देख रहे हो, जबकि ये आपसे बहुत प्यार करते हैं, ठीक है। आप प्यार क्यों करते हैं? क्योंकि यहाँ पर आपके पर्सन यहाँ पर ये कहना चाहते हैं six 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 and emperor की एनर्जी थ्री ऑफ पेंटिकल के साथ में आई है। तो एनर्जी क्या दिखाई दे रही है, वो आपके साथ में ये कहने की कोशिश करे कि वो इस रिश्ते को लेके वर्किंग में है, वो इस रिश्ते में अपने एफर्ट्स को लगा लगा रहे हैं, वो आपका विश्वास हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, वो आपके साथ में होना चाहते हैं, वो आपको आपके साथ में ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं। जो करंटली जो प्रेजेंट में टाइम चल रहा है ये उससे कहीं ना कहीं ओवर करके आपके साथ में एक बेहतर फ्यूचर यहाँ पे तराशते हुए नज़र आ रहे हैं। यानी कि उनके दिमाग में है इस कनेक्शन को लेके कि उनको कहाँ जाना है, किधर जाना है, कैसे इस कनेक्शन को इन फ्यूचर देखना है, दे हैव डिसाइडेड, ठीक है। तो आपके पर्सन Viewers यहाँ पे ये कह रहे हैं कि वो आपके साथ में खड़े हैं, वो आपके प्यार के लिए खड़े हैं, ठीक है। ये एनर्जी गाइस यहाँ पर आ रही है, लेकिन आपने उनको अकेला छोड़ दिया है।
आप उनकी फीलिंग, उनकी भावनाओं को क्यों नहीं समझ पा रहे हैं? क्योंकि इस व्यक्ति को राइट now सिर्फ और सिर्फ फीलिंग से मतलब है, भावनाओं से मतलब है, इमोशन से मतलब है, और इनके ये सारे इमोशंस यहाँ पर ट्रिगर करते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। तो ये एनर्जी गाइस यहाँ पे चल रही है। ये व्यक्ति यहाँ पर कहीं ना कहीं व्यूअर्स यहाँ पे यही कहने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि मुझे एनर्जी गाइस यहाँ पे जो मिल रही है ना, that is energy of transformation, कि व्यक्ति कहीं ना कहीं ट्रांसफॉर्मेशन को लेके यहाँ पे बात कर रहा है, वो इस कनेक्शन को बदलाव में लेने के लेके आने के लिए बात कर रहा है। वो आपसे यही एक्सपेक्ट कर रहा है, गिव मी ए चांस। अगर आप उनको चांस दें तो दे रेडी टू चेंज। वो इन चीज़ों को लेके चेंज होना या फिर हालातों को बदलना या चीज़ों को आ, वैसे ढालने के बारे में बात करें जैसे आपको पसंद हो, ठीक है। तो वो एनर्जी गाइज यहाँ पे नज़र आ रही है। व्यक्ति कहीं ना कहीं आपको इस समय, मैं बोलूँगी अगेन, आपको खुशी देखना, आपको खुश देखना, आपको इनके बिना अपनी लाइफ को जीते हुए देखना, एंजॉय करते हुए देखना, इस व्यक्ति को बहुत तकलीफ दे रहा है। ये आपके होना चाहते हैं, आपसे जुड़ना चाहते हैं, आपसे प्यार चाहते हैं, आपसे एक्सेप्टेंस चाहते हैं, ठीक है। आपकी तरफ अपने फैमिली वाला जो कहते हैं ना फैमिली नेचर, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे देखूँ ना सिक्स ऑफ सोर्ड के ऊपर के क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी आई है, तो आपके पर्सन आपको यही बताना चाहते हैं कि उनको इस रिश्ते को लेके कितनी फीलिंग है या कितने वो इस रिश्ते को लेके सेंसिटिव हो रहे हैं, ठीक है। इस कनेक्शन मतलब कोई सेंसिटिव कब होता है किसी को लेके, जब उसके मन में उसको लेके कुछ इमोशंस, कुछ इच्छाएं होती हैं, ठीक है। तो आपके पर्सन यहाँ पे यही कहना चाह रहे हैं कि उनके मन में आपको लेके बहुत इमोशन है, बहुत सारी उम्मीदें हैं आपसे, और वो आपसे आपकी उम्मीदों को भी यहाँ पे पूरा करना चाहते हैं जो उन्होंने उस समय नहीं की थी। क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखेंगे three of pentacle seven of pentacle के साथ में आ रहा है, तो ये कहीं ना कहीं व्यूअर्स इस कनेक्शन को लेके सोच रहे हैं कि कहाँ पे कहाँ पे इन्होंने कहाँ कहाँ कमी छोड़ी है, चलो उस कमी को हम फिर से ठीक करते हैं, या फिर चलो हमने जो काम छोड़ा है अधूरा उसको हम पूरा कर लेते हैं। तो इनको पता है कि इन्होंने कोई ना कोई आपको कमिटमेंट दिया था, वादा क्या किया था, या कुछ इन्होंने कहा था कि ये करेंगे करें, करेंगे लेकिन नहीं किया, बट इनको अब वो करना है। ऐसा एनर्जी गाइज यहाँ पे नज़र आ रही है। बट आपका सपोर्ट चाहिए, ठीक है, वो आपका सपोर्ट यहाँ पे चाहते हैं। एक्शन देख लेते हैं। डिवाइन एंजल प्लीज़ मुझे बताएं क्या हो रहे हैं इस व्यक्ति की तरफ से, वो इस कनेक्शन को लेके क्या एक्शन लेने के बारे में सोच रहे हैं या क्या एक्शन लेने वाले हैं। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें वो क्या एक्शन लेने वाले हैं इस कनेक्शन को लेके। सो एट ऑफ वैंड्स की एनर्जी आई है, फाइव ऑफ पेंटिकल की एनर्जी यहाँ पर आई है, एंड द मैजिशियन की एनर्जी आई है। तो व्यूअर्स देखो यहाँ पे बहुत कुछ इस व्यक्ति के दिमाग में कहीं ना कहीं एक्शन को लेके प्लानिंग चल रही है और ये बहुत रैपिड एक्शन के बारे में है।
लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना ये एक्शन क्या हो रहे हैं, तो एक्शन में नज़र आ रहा है व्यूअर्स कि सबसे पहले व्यूअर्स आपके पर्सन अपने इस कनेक्शन को लेके, जो आप और आपके पर्सन के बीच में कनेक्शन में जो ट्रस्ट नहीं है, जो दूरियाँ हैं, जो एक दूसरे को लेके एक्सेप्टेंस नहीं है, उनको ये चीज़ें बदलना चाहते हैं, उनको कहीं ना कहीं चेंज करना चाहते हैं, ठीक है। तो यस, आपके पर्सन यहाँ पर आपको खोना नहीं चाहते हैं, ऐसा एनर्जी गाइस यहाँ पर नज़र आ रही है। ये आपसे जुड़ने के बारे में यहाँ पे प्लानिंग करते हुए नज़र आ रहे हैं कि वो एनर्जी गाइस यहाँ पे है। और यस, कुछ ना कुछ व्यूअर्स मुझे यहाँ पे किसी के लिए एनर्जी ऐसी भी नज़र आ रही है कि यहाँ पे मैं देख रही हूँ जैसे ये जो फीमेल है ये, ये एक रिंग जो है रिंग परचेज कर रही है, तो ये आपका पर्सन मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, बट ऐसा नज़र आ रहा है कि या तो कुछ वेडिंग की यहाँ पे बात चल रही है, ठीक है, कि आपको या तो ये प्रपोज़ करने के बारे में सोच रहे हैं कि उन्होंने पहले आपको प्रपोज़ नहीं किया था, या फिर ऐसा हो सकता है आपको कोई गिफ्ट देना चाहते हो जिससे आपका जो मन है इनको लेके थोड़ा बदल जाए, आप उससे खुश हो जाएं। तो कुछ ऐसा नज़र आ रहा है कि आपके लिए कुछ ना कुछ ये करने वाले हैं बहुत स्ट्रांगली और बहुत अच्छे और बड़े लेवल पे, ऐसा नज़र यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, जिससे आपको लगे कि हाँ ये व्यक्ति आपको लेके अब सीरियस है, कमिटेड है और आपको अब ये व्यक्ति झूठे दिलासे नहीं दे रही है, नहीं दे रहा है, ठीक है। सो let's see आपके लिए और क्या यहाँ पे मैसेजेस आ रहे हैं, उनके हार्ट मैसेजेस, उनके love messages. Please universe angels guide करें मेरे व्यूअर्स के लिए इनके पर्सन के क्या हैं मैसेजेस, वो इनको क्या संदेश देना चाहते हैं अपने। ओके, I forgive you, आप आपके पर्सन आपको माफ़ कर देंगे, ठीक है, जो भी आप इनके साथ में इस समय ट्रीट कर रहे हो, तो ये आपको माफ़ कर देना चाहते हैं। आपके पर्सन के अपने इनर चाइल्डहुड वांट्स है, अगर आपने इनको किसी वजह से ट्रिगर किया व्यूअर्स, देखो कोई हो सकता है आपने कोई बात बोल दी हो, आपके पर्सन चीज़ को इग्नोर करने के लिए यहाँ पे बोल रहे हैं। आई कीप द टैक्सेस, आपको ये टैक्स करने के बारे में सोच रहे हैं या फिर आपके जो टैक्सेस है वो रखे हुए हैं पर आपको अभी तक इन्होंने रिवर्स में सेंड नहीं किए हैं, यानी कि अगर आपने इनको कुछ टैक्स भेजा था इन द पास्ट तो ये इन्होंने अपने पास में संभाल के रखे हुए हैं अपनी आपकी मेमोरीज के रूप में। आपके पर्सन आपका जो ट्रस्ट है वो रिगेन करना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं आपसे, ठीक है, वही है ना नॉट वाली जो बात है वही यहाँ पर है। आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि आपके मन में उनके लिए अभी भी डिज़ायर है, वो ख़त्म नहीं हुई है। I think our future together, आपके पर्सन आपके साथ में जो फ्यूचर है वो देखते हैं, उनको लगता है कि आप दोनों साथ में इन फ्यूचर कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। आप उनसे बात नहीं कर रहे हो यहाँ पे क्योंकि आपके पर्सन कह रहे हैं just say something to me, आप उनको यानी इग्नोर कर रहे हो, ट्रिगर कर रहे हो, ठीक है, ऐसा नज़र आ रहा है। तो आपके पर्सन कह रहे हैं यार प्लीज़ मुझसे बात कर लो। I feel like ticking time bomb, उनका बहुत दिमाग ख़राब है, बहुत ज़्यादा उथल पुथल चल रही है इनकी लाइफ के अंदर। तो टिकिंग टाइम बॉम्ब की एनर्जी गाइस यहाँ पे बता क्या रही है, इंसान अंदर ही अंदर देखो कितना उबल रहा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें इस समय जो भी हो रहा है इस व्यक्ति को लेके वो बहुत फ्रस्ट्रेटेड हो रहे हैं। And the last message from the bottom the deck, I think about you all the time. आपके पर्सन आपको लेके हर वक्त सोचते रहते हैं।
तो ये Viewers आपके पर्सन के राइट now की एनर्जीज, उनकी फीलिंग अगर आपसे रेजोनेट हुई हो तो क्लेम करें, लाइक शेयर करें, सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस के लिए। पर्सनल रीडिंग के लिए आप चाहें तो वीडियो में जो नंबर है उस पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। पर्सनल रीडिंग चार्जेबल होती है, फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं होती, इस बात का ध्यान रखिएगा। सो ये थी रीडिंग आपके लिए। Bye bye, take care.